दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार में 21 जनवरी तक नाइट कर्फ्यू, दुकानें 8 बजे तक ही खुलेंगे, मॉल पार्क जिम बंद, शादियों में 50 लोगों की अनुमति। जी हाँ, बिहार में कोरोना के बढ़ते मामले को देखते हुए सरकार ने नई गाइडलाइन जारी की है। राज्य भर में रात 10 बजे से सुबह 5 बजे तक नाइट कर्फ्यू रहेगा। एक बार फिर से सभी धार्मिक स्थल, cinema hall, shopping mall, club, swimming pool, stadium, gym, park और उद्यान को आम लोगों के लिए पूरी तरह बंद कर दिया गया है। आठवीं तक के सभी स्कूल और कोचिंग संस्थान बंद कर दिए गए हैं। सभी दुकानें आठ बजे तक ही खुले सकेंगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह नई गाइडलाइन गुरुवार 6 जनवरी से लेकर 21 जनवरी तक प्रभावी रहेगी। बड़ी खबर, बिहार में कोरोना के कारण स्कूल बंद, जानिए बच्चे कैसे पढ़ेंगे। जी हाँ, बिहार में कोरोना की तीसरी लहर को देखते हुए नीतीश सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। राज्य में नाइट कर्फ्यू के साथ साथ नई बंदिशें लागू कर दी गई है। स्कूलों के संचालन को लेकर भी सरकार ने फैसला लिया है। राज्य में आठवीं क्लास तक के बच्चों के लिए स्कूल बंद कर दिए गए हैं। सरकार के आदेश के मुताबिक 21 जनवरी तक आठवीं क्लास तक के बच्चों के स्कूल बंद रहेंगे और उन्हें केवल ऑनलाइन पढ़ाई की व्यवस्था दी जाएगी। हालांकि आठवीं से ऊपर के बच्चों को आधी उपस्थिति के साथ स्कूल बुलाया जा सकेगा। सरकार ने जो आदेश जारी किया है उसके मुताबिक शैक्षणिक संस्थानों को इसे सख्ती के साथ लागू करना होगा। राज्य में कोरोना की स्थिति भयावह होती देख सरकार ने यह फैसला किया है। सभी तरह के प्राइवेट स्कूल के भी ऊपर यह सरकार का आदेश लागू रहेगा। बड़ी खबर, बिहार में कोरोना की जबरदस्त लहर, पिछले 24 घंटे में मिले आठ सौ तिरानवे संक्रमित। जी हाँ, बिहार में कोरोना की तीसरी लहर बेकाबू होते जा रही है। राज्य के अंदर पिछले 24 घंटे में कुल आठ सौ तिरानवे नए मरीज मिले हैं। वहीं राजधानी पटना में पाँच सौ पैंसठ मरीजों की पहचान हुई है, जो अब तक का सबसे बड़ा विस्फोट है। पटना के अलावा गया और मुजफ्फरपुर में भी बड़ी तादाद में नए संक्रमित मिले हैं। गया में निन्यानवे नए मरीजों की पहचान हुई है, जबकि मुजफ्फरपुर में सैतालीस नए मरीज मिले हैं। इसके साथ ही प्रदेश में एक्टिव केसों की संख्या 2000 के ऊपर जा पहुंची है। अगली बड़ी खबर, पटना में हुआ कोरोना विस्फोट, पाँच सौ पैंसठ संक्रमित मिले, 40 से अधिक बच्चे। जी हाँ, पटना में कोरोना संक्रमण ने भयावह रूप ले लिया है। पिछले 24 घंटे में जिले में कुल पाँच सौ पैंसठ मरीज मिले हैं, इसमें 40 से अधिक बच्चे हैं। पिछले 24 घंटे में आई रिपोर्ट में तीन सौ छियासी की जांच आरटीपीसीआर से हुई, जबकि एक सौ की जांच एंटीजन किट से हुई थी। राजधानी पटना में अकेले 1250 एक्टिव केस मौजूद है। राजधानी के लगभग हर मोहल्ले से नए संक्रमित लोगों की पहचान की जा रही है।
अगली बड़ी खबर, बिहार में डॉक्टरों की छुट्टी 28 फरवरी तक रद्द। जी हाँ, बिहार में कोरोना वायरस के अप्रत्याशित रूप से बढ़ते संक्रमण के रोकथाम एवं इसके निरोधात्मक उपाय हेतु तो विशेष चौकसी एवं निगरानी की आवश्यकता को देखते हुए स्वास्थ्य विभाग ने सभी डॉक्टरों एवं स्वास्थ्य कर्मियों की छुट्टी रद्द कर दी है। 28 फरवरी 2022 तक सभी डॉक्टर व कर्मियों की छुट्टी रद्द की गई है। इस संबंध में विभाग के विशेष कार्य पदाधिकारी रेणु कुमार ने जानकारी दी है। अगली बड़ी खबर, आईजीएस और एम्स ओपीडी में अब सिर्फ ऑनलाइन होगा रजिस्ट्रेशन। जी हां, एम्स पटना और आईजीआईएमएस के ओपीडी में दिखाने के लिए अब सिर्फ ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होगा। मरीजों की भीड़ से बचने के लिए मरीजों की संख्या भी सीमित कर दी गई है। आईजीआईएमएस के प्रत्येक ओपीडी विभाग में नए और पुराने मरीजों को मिलाकर सिर्फ 50 मरीज ही देखे जाएंगे। अस्पताल अधीक्षक डॉक्टर मनीष मंडल ने बताया कि चिकित्सकों व नर्सिंग स्टाफ के साथ मरीजों में संक्रमण को रोकने के लिए यह कार्रवाई की जा रही है। बताया कि मरीजों को जरूरत पड़ने पर टेलीमेडिसिन की सुविधा उपलब्ध होगी। इसके तहत अस्पताल में उपलब्ध चिकित्सकों से लोग फोन पर सलाह ले सकेंगे। इसके लिए नंबर व चिकित्सकों का क्रम अगले एक दो दिनों में जारी कर दिया जाएगा। अगली बड़ी खबर, बिहार को शीतलहर से नहीं मिलेगी राहत, 8 जनवरी तक के लिए मौसम विभाग ने जारी किया अपडेट। जी हाँ, पूरा उत्तर भारत भीषण शीतलहर की चपेट में है। प्रदेश में भी हाड़ कपा देने वाली सर्दी का सिलसिला जारी है और मौसम विभाग की तरफ से जो नई जानकारी दी गई है उसके मुताबिक आने वाले कुछ दिनों में फिलहाल इससे राहत की उम्मीद नहीं है। आपको बता दें कि 8 जनवरी तक के लिए जो मौसम विभाग ने अपडेट जारी किया है उसके मुताबिक बिहार में आगामी 8 जनवरी तक न्यूनतम तापमान 8 से 12 डिग्री के अंदर होगा। वहीं ज्यादातर जिलों में 10 डिग्री या उससे नीचे का पारा रिकॉर्ड किया जाएगा। इसके अलावा अधिकतम तापमान में भी गिरावट देखने को मिलेगी। आपको बता दें कि बिहार में तापमान एक बार फिर लुढ़कने के साथ ही राज्य के लोगों की परेशानी बढ़ गई है। पिछले 24 घंटे में राज्य में कोहरे का असर देखने को मिला। राज्य के अधिकांश भाग में अब तक का सबसे घना कोहरा छाया हुआ है। बड़ी खबर, बिहार में नगर निगम के मेयर और डिप्टी मेयर सीधे वोटर चुनेंगे, खत्म होगा मैनेजमेंट का खेल। जी हाँ, राज्य के नगर निगमों में मेयर और डिप्टी मेयर का चुनाव अब सीधे वोटर करेंगे। अब तक पार्षद के जरिए मेयर और डिप्टी मेयर का चुनाव होता रहा है, लेकिन राज्य सरकार इसमें बदलाव करने जा रही है। नीतीश सरकार की तरफ से बदलाव का प्रस्ताव तैयार कर लिया गया है और जल्द इसे कैबिनेट में लाए जाने की संभावना है। कैबिनेट की मोहर लगने के बाद यह व्यवस्था लागू हो जाएगी। इसके लागू होने के बाद मेयर और डिप्टी मेयर के चुनाव में मैनेजमेंट का जो खेल होता था उस पर लगाम लगेगी और वोटर अपने मेयर और डिप्टी मेयर को सीधे चुनकर उनकी जवाबदेही भी तय कर पाएंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पड़ोसी राज्य झारखंड समेत कई अन्य राज्यों में मेयर और डिप्टी मेयर का चुनाव सीधे जनता करती है, लेकिन बिहार में यह व्यवस्था लागू नहीं है। यह चुने गए पार्षद ही मेयर और डिप्टी मेयर का चुनाव करते हैं, जिसे लेकर समय समय पर तकरार की स्थिति होती है।
साथ ही साथ खेमेबाजी के कारण विकास के काम में भी प्रभावित होते हैं। बड़ी खबर, बिहार में अब पुलिस, एंबुलेंस और फायर ब्रिगेड के लिए अब एक ही नंबर करे डायल 112 पर तुरंत मिलेगी मदद। जी हाँ, बिहार में अब पुलिस बुलाना हो या एंबुलेंस या फिर अग्निशमक, इन सब के लिए आपको सिर्फ एक ही नंबर डायल करना होगा। इससे आपको तत्काल सहायता मिलेगी। पुलिस, एंबुलेंस और फायर ब्रिगेड जैसी आपातकालीन सेवाओं के लिए सिर्फ अब 112 ही डायल करना होगा। सभी आपातकालीन सेवा वाले नंबरों को एक प्लेटफॉर्म डायल 112 पर किए जाने के संबंध में पुलिस मुख्यालय द्वारा एक प्रेस रिलीज किया गया है। बता दें कि डायल 112 की व्यवस्था काफी हाईटेक है और इससे ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम से इसे जोड़ा गया है। इससे फोन करने वालों का लोकेशन भी उसके कॉल के साथ कमांड सेंटर को मिल जाएगा। इससे रिस्पांस टाइम कम लगेगा। बड़ी खबर, तीसरी लहर की चपेट में बिहार का सियासी गलियारा, जदयू और हम पार्टी के नेता हुए संक्रमित। जी हां, कोरोना ने अपने पांव अब सियासी गलियारों की तरफ भी बढ़ा दी है। सोमवार को हम पार्टी के प्रमुख जीतन मांझी अपने परिवार के 18 सदस्यों के साथ पॉजिटिव पाए गए। सोमवार को जदयू कार्यालय के अंदर गार्ड समेत पांच लोगों को कोरोना पॉजिटिव पाने की जानकारी से हड़कंप मचाई था कि थोड़ी देर बाद ही जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह को भी कोरोना होने की पुष्टि हो गई है। जदयू कार्यालय सील कर दिया गया है। इस बीच मांझी की हम पार्टी ने अप, अपने तमाम कार्यक्रमों को स्थगित कर लिया है। बड़ी खबर, बिहार के इन ग्यारह जिलों के वाहन मालिक संभल कर चले, सख्ती से लागू होंगे ट्रैफिक नियम। जी हाँ, ट्रैफिक नियमों का राजधानी पटना के अलावा अन्य बड़े शहरों में सख्ती से पालन कराया जाएगा। इसके अलावा दुर्घटनाओं को कम करने के लिए हर जिले में ब्लैक स्पॉट चिन्हित किए जाएंगे। वहां ट्रैफिक व्यवस्था सख्त की जाएगी। इसकी तैयारी शुरू कर दी गई है। जिन जिलों में ट्रैफिक डीएसपी तैनात है वहां नियमों का कड़ाई से अनुपालन कराने के निर्देश दिए गए हैं। पटना के अलावा गया, भोजपुर, सारण, मुजफ्फरपुर, बेगूसराय, कटिहार, पूर्णिया, भागलपुर, मुंगेर, दरभंगा और नालंदा में ट्रैफिक डीएसपी के पद है। इन जिलों में ट्रैफिक के बढ़ते दबाव को देखते हुए ट्रैफिक नियमों का सख्ती से अनुपालन कराने के निर्देश दिए गए हैं। इन जिलों में भी हेलमेट चेकिंग, फोर व्हीलर में सीट बेल्ट लगाना अनिवार्य कर दिया गया है। इसके उल्लंघन पर सख्ती से जुर्माना भी लगाया जाएगा। छपरा में भी कैमरा लगी वर्दी से लैस हुई ट्रैफिक पुलिस की व्यवस्था की गई है। बड़ी खबर, बिहार के पूर्व मंत्री हरिनारायण सिंह का निधन, सीएम नीतीश, लालू राबड़ी और तेजस्वी ने जताया दुख। जी हां, बिहार के पूर्व मंत्री और राष्ट्रीय जनता दल के वरिष्ठ नेता हरिनारायण सिंह का निधन हो गया। उनके निधन से राजनीतिक हलकों में शोक की लहर है। हरिनारायण सिंह के निधन पर सीएम नीतीश कुमार, राजद के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद, पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी, नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव सहित कई वरिष्ठ नेताओं ने गहरा दुख जताया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि हरिनारायण सिंह भोजपुर जगदीशपुर से विधायक रह चुके हैं।
अगली बड़ी खबर, पटना सहित बिहार के कई शहरों में बदलेगा ऑटो का रूट, निश्चित संख्या में ही मिलेगा परमिट। जी हाँ, राजधानी समेत राज्य के प्रमुख शहरों में ऑटो की एक निश्चित संख्या तय की जाएगी। इसके लिए शहरों के अलग अलग रूट पर यात्रियों के दबाव को देखते हुए ऑटो की संख्या निर्धारित की जाएगी। इसी संख्या के आधार पर ऑटो को परमिट भी दिया जाएगा। शहर के हर रूट पर भी ऑटो की संख्या तय होगी। ऑटो की बढ़ती संख्या और जाम को देखते हुए परिवहन विभाग ने इस दिशा में काम शुरू कर दिया है। सूत्रों के अनुसार जल्द ही इसको लेकर शहरों में ऑटो का सर्वे शुरू किया जाएगा। इससे पहले पटना में इसे लागू किया जाएगा। इसके बाद दूसरे चरण में मुजफ्फरपुर, भागलपुर और गया जैसे शहरों में इसे लागू किया जाएगा। राज्य के कई जिलों में ऑटो का रूट भी बदला जाएगा। सबसे पहले इसकी शुरुआत पटना से शुरू की जाएगी। अगली बड़ी खबर, वायु प्रदूषण में बिहार ने दिल्ली को भी पीछे छोड़ा। पटना, भागलपुर, छपरा, गया, बक्सर में बिगड़े हालात। जी हाँ, बिहार में मौसम का मिजाज बदलते ही वायु प्रदूषण का स्तर फिर खतरनाक स्तर पर पहुंच गया है। पिछले 24 घंटे में प्रदेश के अधिकांश शहरों का वायु प्रदूषण स्तर दिल्ली या उसके करीब रिकॉर्ड किया गया। छपरा की हवा दिल्ली से ज्यादा प्रदूषित मिली। सोमवार को छपरा का एयर क्वालिटी इंडेक्स 390 रहा, जबकि दिल्ली में तीन सौ सतासी दर्ज किया गया। वहीं हापुड़ से ज्यादा गया का प्रदूषण रहा। हापुड़ का एयर क्वालिटी इंडेक्स 321 रिकॉर्ड किया, जबकि गया का तीन सौ सत्तावन रहा। यह स्थिति सांस के मरीजों के लिए अधिक नुकसानदेह हो सकती है। और कोरोना केस बढ़ते ही बिहार में बड़ी सख्ती, बिना मास्क घर से निकले तो देना होगा जुर्माना, अस्पतालों में नहीं मिलेगी एंट्री।
जी हाँ।
कोरोना वायरस के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए पटना में सभी के लिए मास्क अनिवार्य कर दिया गया है। बिना मास्क के पकड़े जाने पर पचास रुपये जुर्माना देना होगा। गाड़ी चलाते समय बिना मास्क पकड़े जाने पर वाहन जब्त कर लिया जाएगा। वहीं बगैर मास्क पकड़े जाने पर दुकान सील होगी और ग्राहक पर भी जुर्माना लगेगा।
गा।
सोमवार यानी आज से शहर के चौराहे, सड़क, सब्जी मंडी, बस स्टैंड, रेलवे स्टेशन आदि पर जांच की जाएगी। इसके लिए प्रशासन ने 10 टीमों का गठन किया है। शनिवार को डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह ने कोरोना के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए आदेश जारी किया है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार में 6 जनवरी से 21 जनवरी तक जो पाबंदियां लगाई गई है उसके अनुसार बिहार में कोरोना के मरीजों की संख्या कम होगी या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।